सीमा और सचिन की प्रेम कहानी की चर्चा अभी कम ही नहीं हुई थी कि एक और इसी तरह की प्रेम कहानी सोशल मीडिया पर जमकर सुर्खियां बटोर रही है। लेकिन इस बार की प्रेम कहानी में प्रेमिका Pakistan से भारत नहीं बल्कि भारत से Pakistan पहुंच गई है। मामला राजस्थान के भिवाड़ी का है, जहां की रहने वाली anju नाम की एक महिला अपने प्रेमी से मिलने, nasrullah जिसका नाम बताया जा रहा है, उससे मिलने के लिए Pakistan के लाहौर पहुंच गई। दरअसल भिवाड़ी की रहने वाली anju के पति और दो बच्चे भी हैं। बड़ी बेटी की उम्र 15 साल है जबकि छोटा बेटा 6 साल का है। सोशल मीडिया के जरिए anju और nasrullah की मुलाकात साल 2020 में हुई। प्यार परवान चढ़ा तो मिलने का वादा हुआ। मिलने के बीच में पासपोर्ट अड़चन आई तो दोनों ने अपने अपने पासपोर्ट बनवाए। साल 2020 में पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया गया और जून 2023 में वीजा के लिए अप्लाई किया गया। जैसे ही वीजा मिला, पत्नी anju ने पति अरविंद को यह बताया कि वो अपनी सहेली से मिलने जयपुर जा रही है और वहां से वो लाहौर जाएगी। पति को लगा कि ये लाहौर जयपुर के आसपास किसी कस्बे या गांव का नाम होगा, लेकिन कुछ घंटे बाद ही anju का मोबाइल स्विच ऑफ हो गया। पति परेशान हुआ और पुलिस के पास पहुंचा, लेकिन 24 घंटे के बाद anju ने वापस कॉल बैक किया और यह बताया कि मैं Pakistan के लाहौर में हूं और अपनी सहेली नहीं बल्कि अपने प्रेमी nasrullah से मिलने के लिए लाहौर पहुंच गई हूं। जिसके बाद अब पुलिस इस पूरे मामले में जांच कर रही है। anju ने साफ किया कि वो अपने प्रेमी nasrullah से शादी करेंगे। फिलहाल Pakistan में अब anju और nasrullah की सगाई की तैयारी चल रही है और anju ने साफ किया कि वो 3-4 दिनों में भारत वापस आएगी और शादी के लिए दोबारा से वीजा अप्लाई करके Pakistan जाएगी। इस पूरे मामले के बाद Pakistan में जैसे सीमा का मामला भारत में उछला था, उसी तरह से Pakistan में anju और nasrullah की प्रेम कहानी जमकर सुर्खियां बटोर रहा है।